बिहार में कोरोना वायरस काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। हर दिन मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। नए केसों ने बिहार सरकार के साथ साथ स्वास्थ्य विभाग की चिंता बढ़ा दी है। इसको देखते हुए आज मुख्यमंत्री Nitish Kumar crisis management group की बैठक करने वाले हैं। बैठक के बाद ही नई गाइडलाइन जारी की जाएगी। आपको बता दें कि बिहार में पहले से 5 जनवरी तक गाइडलाइन जारी है। आज की बैठक में कई बिंदुओं पर चर्चा हो सकती है। राज्य में नाइट कर्फ्यू लगाया जाएगा या नहीं? क्या दुकानें एक एक दिन के अंतराल पर खुलेंगी? क्या लॉकडाउन लग सकता है? आज क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में इस तरह की कई बिंदुओं को ध्यान में रखा जाएगा। बैठक के बाद ही सब कुछ साफ हो पाएगा। इधर सोमवार को ही नीतीश कुमार ने कहा था कि समाज सुधार अभियान अभी चल रही है। बिहार में फिलहाल ऐसी हालात पैदा नहीं हुई है कि सब कुछ बंद कर दिया जाए, लेकिन आज की बैठक में हालात का आकलन कर फैसला लिया जाएगा। जो निर्णय लेना है वह आज लिया जाएगा, जो केवल एक सप्ताह या पाँच दिन के लिए लिया जा सकता है। मुख्यमंत्री ने कहा था कि कोरोना टेस्टिंग की संख्या बिहार में बहुत अच्छी है, डेढ़ लाख से दो लाख तक प्रतिदिन जांच हो रही है। हालांकि अभी अचानक पॉजिटिव केसों की संख्या बढ़ी है, लेकिन अभी वैसी स्थिति नहीं है कि यात्रा की कैंसिल की जाए। हम आपको ये सबसे बड़ी खबर बता रहे हैं बिहार से, जहां पर आज सीएम नीतीश कुमार एक बहुत बड़ा बैठक बुलाया है, जिसमें क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक होगी और उस बैठक में नई गाइडलाइन जारी हो सकती है, जिसमें क्या कुछ आदेश दिया जाता है यह तो अब बैठक के बाद ही साफ हो पाएगा।